बहुत समय पहले की बात है, एक सुंदर राज्य में एक प्यारी राजकुमारी रहती थी। उसका नाम रानी था। रानी का एक प्यारा तोता भी था, जिसका नाम मिन्नू था। मिन्नू एक खास तोता था, जो बोल सकता था और राजकुमारी का सबसे अच्छा दोस्त था। एक दिन रानी और मिन्नू ने एक नई यात्रा पर जाने का फैसला किया। वे राज्य के बाहर के जंगलों में जाना चाहते थे। रानी ने अपने सुंदर घोड़े पर सवार होकर और मिन्नू ने उसके कंधे पर बैठकर जंगल की ओर प्रस्थान किया। जंगल में घुसते ही रानी और मिन्नू ने देखा कि वहां के पेड़ पौधे और फूल अद्भुत थे। जंगल में एक जादुई पेड़ था, जो सोने के पत्तों से ढका हुआ था। उस पेड़ के पास एक बूढ़ा जादूगर बैठा था। जादूगर ने रानी और मिन्नू को देखा और कहा, तुम्हारी यात्रा बहुत रोमांचक होने वाली है। इस जंगल में कई रहस्य छिपे हैं। जादूगर ने रानी और मिन्नू को एक खजाने का नक्शा दिया। रानी ने उत्साह से मिन्नू से कहा, चलो हम इस खजाने की खोज करें। मिन्नू ने अपने पंख फड़फड़ाते हुए कहा, हाँ, यह बहुत मजेदार होगा। रानी और मिन्नू ने नक्शे के निर्देशों का पालन करना शुरू किया। उन्हें एक गहरी नदी पार करनी पड़ी, एक ऊंचे पहाड़ पर चढ़ना पड़ा और एक घने जंगल से गुजरना पड़ा। हर जगह मिन्नू अपने बुद्धिमान सुझावों से रानी की मदद करता रहा। आखिरकार वे खजाने के स्थान पर पहुंचे। वहां एक बड़ा सा संदूक था, जिसे खोलने के लिए एक खास कुंजी की जरूरत थी। मिन्नू ने अपनी चोंच से कुंजी खोज निकाली और संदूक खोल दिया। संदूक के अंदर अनमोल रत्न, सोना और एक जादुई पुस्तक थी। जादुई पुस्तक में कई अद्भुत मंत्र लिखे थे। रानी ने एक मंत्र पढ़ा और अचानक से मिन्नू एक सुंदर राजकुमार में बदल गया। राजकुमार ने रानी को धन्यवाद दिया और कहा, तुमने मुझे इस जादू से मुक्त किया। मैं तुम्हारे साहस और मित्रता के लिए हमेशा आभारी रहूंगा। रानी और राजकुमार खुशी खुशी राज्य वापस लौटे। मिन्नू, जो अब राजकुमार बन गया था, रानी के साथ विवाह कर लिया। दोनों ने मिलकर अपने राज्य को और भी सुंदर और समृद्ध बना दिया। और इस तरह रानी और राजकुमार ने हमेशा के लिए खुशहाल जीवन बिताया।